अजित पवार, प्रफुल्ल पटेल और तटकरे राकां से बर्खास्त। पवार ने आठ मंत्री को भी पार्टी से निकाला दोस्तों। राकां अध्यक्ष शरद पवार का पार्टी के खिलाफ बगावत करने वालों का कड़ा एक्शन शुरू हो गया दोस्तों। बगावत करने वालों पर कड़ा एक्शन शुरू हो गया है। उन्होंने सोमवार को एक बड़ा फैसला लेते हुए पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रफुल्ल प्रफुल्ल पटेल व महासचिव सुनील तटकरे को पार्टी से बर्खास्त करने का फैसला किया है। वहीं राकां प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल ने अजीत पवार समेत नौ मंत्रियों को पार्टी से बर्खास्त करने का फैसला सुनाया है। राकां सांसद सुप्रिया सुले ने पार्टी अध्यक्ष पवार को एक पत्र लिखकर पटेल और तटकरे के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की थी। उन्होंने लिखा कि इन दोनों नेताओं के 2 जुलाई को शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होकर पार्टी संविधान और नियमों का सीधा उल्लंघन किया गया है। उनका यह आचरण पार्टी के खिलाफ है। ऐसे में उनके खिलाफ अयोग्यता और अनुशासनहीनता के तहत कार्रवाई की जानी चाहिए। सुप्रिया सुले ने इन सदस्यों के खिलाफ संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत अयोग्यता याचिका दायर करने की भी अपील की है। पटेल व तटकरे रविवार को अजीत पवार समेत नौ मंत्रियों के शपथ ग्रहण समारोह के दौरान राजभवन में मौजूद रहे। जयंत पाटिल को हटाया, तटकरे नए प्रदेशाध्यक्ष होंगे। अजीत गुट ने किया पलटवार। अजीत की गुगली, हम हैं राष्ट्रवादी। राकां में बगावत के बाद अब शरद पवार और अजीत पवार के गुट के बीच शह और मात का खेल शुरू हो गया है। सोमवार को जहां शरद पवार की पार्टी ने अजीत समेत मंत्री पद की शपथ लेने वाले नौ विधायकों के साथ सांसद प्रफुल्ल पटेल व सुनील तटकरे को पार्टी से बर्खास्त करने का फैसला सुनाया। वहीं दूसरी ओर अजीत गुट की ओर से प्रफुल्ल पटेल ने राकां प्रदेश अध्यक्ष पद से जयंत पाटिल को हटाने की घोषणा करते हुए सुनील तटकरे को नया प्रदेश अध्यक्ष बनाने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि जयंत पाटिल को राकां के महाराष्ट्र अध्यक्ष पद से हटाया जा रहा है। उनकी जगह भी सुनील तटकरे को पार्टी में संगठनात्मक बदलाव करने का अधिकार होगा।